दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल स्वागन टेक पर दोस्तों रेड्मी नोट 7 और रेड्मी नोट 7 प्रो का वेट जो है वो हम सभी लोग कर रहे हैं और जो कंट्री है रेड्मी के लगा लीजिए उन्होंने अपना इंस्टाग्राम पर कर कैमरे का फरक है और प्रोसेसर का फरक है लेकिन और भी बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो आपको डिफरेंस जो है दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा और आपके लिए इन दोनों में से कौन सा फोन जो है वो परफेक्ट होगा आज के वीडियो में आपको ये बता यहां पर सबसे पहली चीज़ में बताऊंगा तो यहां पर इसका प्रोसेसर जो है वहां पर आपको काफी बड़ा फरक देखने को मिलेगा यहां पर रेड्मी नोर 7 में आपको मिलेगा स्नैपड्रेगन का 660 प्रोसेसर जो क्लोक करता है 2.2 गीगा हर्ट की मैक्सिम प्रोसेसर जो क्राइब करता है और यहां पर आपको क्राइब फॉर्ट जेनरेशन का जाला चक्कर में पड़ाँगा मैं आपको यह बता देता हूं कि जो स्नैपड्रेगन 845 है वो भी थर्ड जेनरेशन के क्राइब 385 पर बेस्ट है तो समझ में आ गया यह नहीं आया अब स्नैपड्रेगन 675 बहुत ज़्यादा एडवांस है स्नैपड्रेगन 660 से तो मोटी सी मुद्द की बात यह होगी कि बहुत ज़्यादा फरक आपको देखने को मिलने वाला है उसके बाद दूसरे फरक की बात कर लेता तो वह मिलेगा आपको यहां पर कैमरा सेक्शन के उस पर भी आपको बहुत ज़्यादा फरक देखने को मिलेगा अब यहां पर आपको जो सेंसर मिलता है Redmi Note 7 में वो मिलता है 48MP का Samsung का GM1 सेंसर और यहां पर Pixel Binning यूज की गई है जबकि आपको Sony IMX586 मिलेगा Redmi Note 7 Pro में जो कि टू 48MP का कैमरा है और यह प्रोसेसर कैपेबल है उस फोटो को प्रोसेस करने में जी हां वहां पर आपको RAW इमेजिस जो है 48MP की ही मिलने वाली है तो यहां पर बहुत बड़ा फरका जाता है उसके लावा यह 1080p तक ही maximum record कर सकता है अगर मैं Redmi Note 7 की बात कर लो जबकि आपको जो Redmi Note 7 Pro होगा वहां पर आपको 4K recording का option भी देखने को म मिलेगा उसके लावा आपको front camera में दोनों में काफी अंतर देखने को मिलेगा यहां पर Redmi Note 7 में आपको 13MP का primary camera मिलेगा और यहां पर आपको मिलेगा लगबागी अभी यह confirm नहीं हुआ है लेकिन minimum आपको 20MP का या 24MP camera देखने को मिल सकता है उसके लावा दोस्तों मैं बात कर चार्ज 4.0 का support मिलेगा तो भी सब कुछ सेम है लेकिन फिर भी आपकी जो battery performance है उन में आपको काफी फरक देखने को मिलेगा क्योंकि Snapdragon 660 है 14nm की finfet technology पर और यहां पर जो technology उसकी है 11nm की finfet technology पर तो basically क्या है power efficiency जो है आपको Snapdragon 675 में देखने को मिलेगी क्योंकि यह 4th generation के cry आयो 460 पर बेस्ट है तो यहां पर आपकी जो एप्स जो आपके background में energy को consume करते हैं बहुत ही minimum करेंगे तो आप यह सो सकते हैं कि यहां पर आपको लगबग 43-44 mh की battery देखने को मिलेगी अगर आप compare करोंगे Snapdragon 660 की battery की performance के साथ तो उमीद करता हूं भी समझ में आ गया होगा और क्योंकि दो को देखिए दोनों इस प्रोसेसर की generation में फरक है तो आपको जो app opening है उसमें भी आपको difference देखने को मिलेगा जो आपको gaming है उसमें भी आपको बहुत difference देखने को मिलेगा एक lag free game जो है वो आपको लेखने को मिलेगी basically 675 जो है Qualcomm ने काफी जादा काम किया है प्रेश में gaming के उपर जिहां gaming के साब से यह जो platform है 675 यह काफी far better होने वाल है अगर compare करोगे Snapdragon 660 से तो इट मिंस यह है कि आपकी जो RAM management है जो आपकी multitasking है जो आपकी gaming है उसमें भी आपको काफी फरक जो है वो देखने को मिलेगा दोस्तों बात आ रहे थी likes की और आपके लि दोस्तों यह है कि यह target मैं रखता क्यों हूं दोस्तों देखिए likes का share का comment का कोई पैसा हमें नहीं मिलता है लेकिन आपका एक like जी हाँ likes देजिस वीडियो में मिरेको likes ज्यादा आ जाते है यार मिरेको motivation मिलती है कि मैं इससे भी बढ़िया content बनाओं ताकि अगली बार जो है को नहीं मिलेगा looks and design की बात कर लेता हूं तो दोनों में आपको सेम मिलेगा पीछे की तरह आपको glass panel देखने को मिलेगी और आपको dewdrop note जो है वो Xiaomi के phone में देखने को मिलेगी तो design वास है और दोनों ही phone जो है वो बिल्कुल similar और कमाल के होने वाले हैं उसके लावा आपको मैं बता दू के Redmi Note 7 जो है वो Android Oreo के साथ आ रहा है और Redmi Note 7 Pro हो सकता है Android Pie के साथ आए दोनों में आपको MIUI 10 देखने को मिलता है उसके लावा दोस्तों आपको यहाँ पर दोनों ही आपको basic sensors जो है वो सब के सब मिल जाते हैं fingerprint sensor मिल जाएगा face unlock मिल जाता है उसके लावा भाई बस same है सब कुछ almost तो आपको यही मिलता है अगर आपके mind में कोई भी ऐसी चीज है यार जो मेरे से miss हो रही हो जो आपको लगता है कि इन दोनों में difference जो हो सकता है तो आप में य करना चाहिए इन दोनों में से अगर मैं basic variant की बात करता हूं Redmi Note 7 के basic variant आने वाला है 3GB 32GB storage के साथ यहां पर आपको लगबग 10,000 रुपे पे करने पड़ेंगे अगर मैं बात करता हूं Redmi Note 7 Pro की तो 4GB 64GB उसका base variant आने वाला है जिसकी कीमत लगबग 15,000 रुपे के आसपास होने आने वाली है 14-15,000 रुपे के बीच में तो दोस्तों अगर आपका budget 10,000 रुपे है तो वहां पर killer phone होगा Redmi Note 7 अब यहां पर जो 4GB 64GB वाला है Redmi Note 7 का वो लगबग 12,500 रुपे के बीच में आएगा या 12-13,000 रुपे के बीच में आएगा जी हां तो यहां पर मैं कह यहीं कहू 10,000 रुपीज के लिए तो आप Redmi Note 7 के लिए जाए अगर आप इससे जादा थोड़ा खर्च कर सकते हैं तो आप Redmi Note 7 Pro को consider कर सकते हैं तो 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 उमीद करता हूँ मेरी तरफ से यह वीडियो जो है वो आपको अच्छी लगी होगी होगी थोड़ी सी भी हेलफफु लगी होग हुआ झाल